नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब सरकारी स्कूलों में परीक्षा के दिन भी होगी पढ़ाई। इथेनॉल उत्पादन में बिहार अग्रणी। BPSC अध्यक्ष ने टीआरई पीआरटी अभ्यर्थियों को दी नसीहत। केबीसी की हॉट सीट पर दिखेंगे पटना के Khan sir. वर्ल्ड कप के लिए संजू सैमसन के नहीं सेलेक्ट होने पर पूर्व क्रिकेटर ने की ये मांग। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अब सरकारी स्कूलों में परीक्षा के दिन भी होगी पढ़ाई। बिहार में शिक्षा व्यवस्था को पटरी पर लाया जा सके, इसके लिए बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के द्वारा कई फरमान जारी किए गए हैं। इसी कड़ी में अब एक और फरमान जारी किया गया है, जिसके तहत kk pathak की ओर से एक नया फरमान जारी करते हुए कहा गया है कि अब राज्य के सभी सरकारी स्कूलों में मंथली एग्जाम के दौरान पढ़ाई होगी। दरअसल मंथली परीक्षा के दौरान पहली पाली में पढ़ाई होगी तो वहीं दूसरी पाली में मासिक परीक्षा आयोजित की जाएगी। बता दें कि इस संबंध में शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश जारी कर दिया गया है। दरअसल शिक्षा विभाग के शीर्ष अफसरों के द्वारा नाराजगी व्यक्त करते हुए कहा गया है कि स्कूलों में मासिक परीक्षा के दिन पढ़ाई नहीं हो रही और शिक्षक खाली बैठे रहते हैं। आज है गैंडा दिवस। पटना जू में विश्व में सबसे अधिक गैंडा। आज यानी कि 22 सितंबर को गैंडों के संरक्षण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से और लोगों को इनकी प्रजातियों के बारे में जागरूक करने के उद्देश्य से विश्व गैंडा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिवस को पहली बार वर्ष 2010 में मनाया गया था। ऐसे में आज बिहार की राजधानी पटना में स्थित संजय गांधी जैविक उद्यान में एक कार्यक्रम भी आयोजित किया गया। बता दें कि पटना जू के डायरेक्टर डॉक्टर सत्यजीत कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पटना जू का माहौल गैंडा के लिए काफी अनुकूल है, इसलिए यहां प्रजनन दर भी अच्छा है। बीते कुछ वर्षों में पटना जू से 50 से भी अधिक गैंडा देश के विभिन्न चिड़ियाघरों और विदेशों में भेजे गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना जू पूरे विश्व में गैंडा संरक्षण में नंबर वन पर स्थित है, तो वहीं दूसरे नंबर पर इंडोनेशिया। बता दें कि पटना जू में वर्तमान में कुल चौदह गैंडे हैं। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने car rally को दिखाई हरी झंडी। आज यानी कि 22 सितंबर को बिहार में पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से बिहार सरकार के पर्यटन विभाग की ओर से तीन दिवसीय बिहार car rally संस्कृति एवं विरासत का सफर शुरू हो गया है, जिसके तहत 15 एसयूवी कार और 30 बाइक सवार पटना के सभ्यता द्वार से सफर की शुरुआत करते हुए पहले पड़ाव के तहत बोधगया, दूसरे पड़ाव के तहत राजगीर और फिर राजगीर से रोहतास जाकर 24 सितंबर को यह सफर खत्म कर देंगे। बता दें कि आज इस रैली को प्रदेश के उप मुख्यमंत्री सह पर्यटन मंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया। इसको लेकर पर्यटन विभाग के सचिव अभय कुमार सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि तीन दिनों तक आयोजित होने वाली यह car rally Buddhist circuit, Jain circuit और इको सर्किट के प्रचार प्रसार में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का काम करेगी और इसके साथ ही बिहार के विभिन्न पर्यटकीय स्थलों की जानकारी सभी लोगों तक पहुंचाने में भी मदद करेगी।
BPSC अध्यक्ष ने टीआरई पीआरटी अभ्यर्थियों को दी नसीहत। बीते दिन बिहार लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर शिक्षक भर्ती परीक्षा के अभ्यर्थियों को नसीहत दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि टीआरई पीआरटी उम्मीदवारों को दिया गया अवसर दस्तावेज सुधार के लिए है, न कि दस्तावेज में हेरफेर के लिए। दस्तावेजों का पुराना सेट और नया दोनों भविष्य में आवश्यकता पड़ने पर आगे की जांच के लिए सिस्टम में बने रहेंगे। बता दें कि इससे पहले आयोग के अध्यक्ष के द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती में नौकरी दिलाने का झांसा देने वालों से भी अभ्यर्थियों को आगाह किया गया था। उन्होंने कहा था कि टीआरई में शिक्षक पद के लिए दलालों को पैसा देना ठीक वैसा ही है जैसे चांद में जमीन खरीदना है। केबीसी की हॉट सीट पर दिखेंगे पटना के Khan sir. बच्चों को पढ़ाने के अपने अनूठे शैली के कारण पटना के Khan sir आज पूरे देश भर में जाने जाते हैं। बता दें कि वह बहुत जल्दी Khan sir सोनी टीवी पर अमिताभ बच्चन के लोकप्रिय शो कौन बनेगा करोड़पति में बतौर गेस्ट के रूप में हॉट सीट पर बैठे नजर आने वाले हैं। वहीं इस दौरान इनके साथ यूट्यूब के लोकप्रिय कलाकार जाकिर खान भी नजर आने वाले हैं। बता दें कि सोनी टीवी की ओर से इस शो को टीजर जारी कर दिया गया है, जिसमें दोनों मेहमान अमिताभ बच्चन के सवालों का जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं इस दौरान Khan sir ये भी बताने वाले हैं कि उन्हें अपनी कोचिंग बंद कर दूसरे जगह पढ़ाने के लिए 107 करोड़ का ऑफर दिया गया था, लेकिन उन्होंने उस ऑफर को ठुकरा दिया और यह काम उन्होंने सबसे अच्छा किया। मालूम हो कि केबीसी के मौजूदा सीजन में हर सोमवार को एक शानदार सोमवार के नाम से एक विशेष एपिसोड प्रसारित किया जाता है, जिसमें कुछ चुने हुए गेस्ट को हॉट सीट पर केबीसी खेलने के लिए बुलाया जाता है। इसी शानदार सोमवार के इस बार बतौर गेस्ट के रूप में पटना के Khan sir अमिताभ बच्चन के सवालों का जवाब देते हुए नजर आएंगे। आमस दरभंगा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे निर्माण में अभी होगी और देरी। राज्य में करीब 6,927 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले करीब 199 किलोमीटर लंबाई का आमस दरभंगा एनएच 119 डी ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे के निर्माण के लिए बिहार की राजधानी पटना, गया और दरभंगा जिले में अब भी जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया धीमी है, जिस वजह से पिछले दिनों समीक्षा के दौरान संबंधित जिले के अधिकारियों को अधिग्रहण की प्रक्रिया तेज करने का निर्देश भी दिया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सड़क राज्य के सात जिलों से होकर गुजरेगी, जिनमें नालंदा, गया, जहानाबाद, पटना, वैशाली, समस्तीपुर और दरभंगा के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि इस सड़क का निर्माण चार चरण में किया जाना है, जिसमें से पहले चरण के तहत आमस शिवरामपुर खंड पर करीब 55 किलोमीटर, दूसरे चरण के तहत शिवरामपुर रामनगर खंड पर करीब चौवन दशमलव तीन शून्य किलोमीटर, तीसरे चरण के तहत समस्तीपुर के कल्याणपुर से दरभंगा के बलभद्रपुर तक करीब 45 किलोमीटर और चौथे चरण के तहत टाल दसराहा बेला नवादा खंड से करीब चौवालीस दशमलव शून्य नौ किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाना है। इथेनॉल उत्पादन में बिहार अग्रणी। बीते दिन गुरुवार को भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और बिहार के पूर्व उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन गोपालगंज के बैकुंठपुर में Westwell bio refineries private limited के नवनिर्मित ग्रेन बेस्ड इथेनॉल प्लांट का दौरा करने पहुंचे, जिसकी जानकारी उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि गोपालगंज के बैकुंठपुर में वेस्टवेल bio refineries private limited के नवनिर्मित ग्रेन बेस्ड इथेनॉल प्लांट का दौरा किया और बिहार में अनाज से हो रहे इथेनॉल उत्पादन की पूरी प्रक्रिया देखी। मेरे उद्योग मंत्री रहने के दौरान Westwell bio refineries private limited पहली कंपनी थी जिन्होंने बिहार इथेनॉल उत्पादन प्रोत्साहन नीति के तहत ग्रेन बेस्ड इथेनॉल प्लांट के विस्तारण के लिए आवेदन किया था। कुछ दिन पहले ही प्लांट बनकर तैयार हुआ और अब उत्पादन भी शुरू हो चुका है। बिहार में सफलता से लगे और उत्पादन कर रहे इथेनॉल प्लांट्स को देखकर बहुत खुशी होती है। जिस काम की शुरुआत मैंने की, आज उसे सफलतापूर्वक पूरा होते हुए देखना अत्यंत सुखद है। उन्होंने कहा कि बिहार में ऐसे करीब पंद्रह इथेनॉल प्लांट्स लगभग बनकर तैयार हो चुके हैं और बिहार इथेनॉल उत्पादन में आज देश के अग्रणी प्रांतों में शामिल हो चुका है। लैंड फॉर जॉब मामले में तेजस्वी यादव समेत सभी आरोपियों को समन जारी। आज दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा रेलवे से जुड़े लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में सीबीआई द्वारा दायर आरोप पत्र के आधार पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, सांसद मीसा भारती सहित सभी सत्रह आरोपियों के खिलाफ समन जारी कर 14 अक्टूबर को कोर्ट में पेश होने का आदेश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर पहले ही लालू यादव, राबड़ी देवी और मीसा भारती जमानत पर है। मालूम हो कि इस मामले को लेकर एक दिन पहले यानी कि बीते दिन सीबीआई के द्वारा कोर्ट को बताया गया था कि इस मामले में तीन अधिकारियों, रेल अधिकारी मनदीप कपूर, मनोज पांडे और डॉक्टर पीएल बंकर के खिलाफ भी केस चलेगा। इसके लिए गृह मंत्रालय की ओर से परमिशन दे दी गई है। पशु चिकित्सालयों में फार्मासिस्टों की नियुक्ति मामले में बिहार सरकार से जवाब। पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस के वी चंद्रन की खंडपीठ के द्वारा राज्य के पशु चिकित्सालयों में ड्रग व कॉस्मेटिक्स एक्ट के तहत फार्मासिस्टों के पद सृजित और नियुक्ति नहीं होने के मामले पर विकास चंद्र उर्फ गुड्डू बाबा की जनहित याचिका पर सुनवाई की गई। इस दौरान कोर्ट के द्वारा राज्य सरकार को निर्देश दिया गया कि इस मुद्दे पर राज्य सरकार एक सप्ताह के अंदर जवाब दे। बता दें कि इससे पहले हुई सुनवाई में कोर्ट के द्वारा कहा गया था कि इस एक्ट के तहत फार्मासिस्टों के पद सृजित व नियुक्ति की जनहित चाहिए ताकि पशु अस्पतालों की देखभाल और वितरण इन फार्मासिस्टों के जरिए सुनिश्चित किया जाए। बता दें कि अब इस मामले पर कोर्ट के द्वारा अगली सुनवाई उनतीस सितंबर 2023 को की जाएगी। चालीस कार्टून शराब के साथ दो तस्कर को किया गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर आए दिन तस्करी के लिए नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला बक्सर जिले के राजपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत तिलकड़ा शिव मंदिर के समीप का है, जहां पुलिस के द्वारा एक स्कॉर्पियो गाड़ी से 40 कार्टून में बंद 360 लीटर ब्लू लाइन देसी शराब बरामद किए गए हैं। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा एक बुलेट बाइक, तिरासी हजार तीन सौ रुपए नगद, राष्ट्रीय हिंदी समाचार का लोगो और पहचान पत्र समेत दो व्यक्ति को भी गिरफ्तार किया गया है, जिनकी पहचान सूर्य प्रताप सिंह और सत्य प्रकाश सिंह उर्फ सिंटू सिंह के रूप में की गई है, जिन्हें पुलिस के द्वारा जेल भेज दिया गया है।
हर दिन 300 स्कूलों की प्रगति की जांच करेगा शिक्षा विभाग। अब शिक्षा विभाग के द्वारा हर दिन राज्य के करीब 300 स्कूलों की प्रगति की जांच की जाएगी। इसको लेकर अब हर जिला 10-10 स्कूलों में हुए कार्यों और पठन पाठन की जानकारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से विभाग को देने का काम करेगा। बता दें कि इसके लिए प्रमंडलवार दिन तय कर लिए गए हैं। मालूम हो कि प्रस्तुतिकरण में स्कूलों में हुए कार्यों की जानकारी फोटो और वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। वहीं जिलों की ओर से जो भी जानकारी दी जाएगी उसे देखने की जिम्मेदारी पांच पदाधिकारियों को दी गई है, जिसमें शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak, विभाग के विशेष सचिव, प्राथमिक शिक्षा निदेशक, माध्यमिक शिक्षा निदेशक और निदेशक शामिल है। बता दें कि यह प्रस्तुतिकरण सप्ताह में पांच शाम को साढ़े सात बजे और शनिवार को दोपहर बारह बजे देना है। सीएम नीतीश कुमार बैठे सचिवालय संवाद में। आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सचिवालय संवाद में बैठे। दरअसल सीएम नीतीश के द्वारा छह दिनों का अपना शेड्यूल बना लिया गया है। वे इन छह दिनों में अपने किस किस कार्यालय में बैठेंगे, जिसके तहत तीन दिन वे मुख्य सचिवालय, दो दिन सचिवालय में और एक दिन अपने आवास से काम करेंगे। दरअसल बीते बीस सितंबर को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सचिवालय का निरीक्षण किया गया था और इस निरीक्षण के दौरान उन्होंने पाया कि सचिवालय में कई अधिकारी और मंत्री हैं जो समय से कार्यालय नहीं पहुंचते हैं और अपने विभाग से गायब होते हैं, जिसके बाद सीएम नीतीश के द्वारा सभी को समय पर आने का निर्देश दिया गया था और यह भी निर्णय लिया गया था कि वे छह दिन अलग अलग कार्यालय में बैठेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पांच जगह कार्यालय है। एसटीईटी 2023 परीक्षा के आंसर की अपलोड करने में बिहार बोर्ड की बड़ी लापरवाही। अगर आप भी उन छात्रों में से हैं जो एसटीईटी 2023 परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा वेबसाइट www.bsebstet.com पर परीक्षा के 40 विषयों का आंसर की जारी किया गया था और अभ्यर्थियों से आंसर की पर आपत्ति की मांग की गई थी। वहीं अब ऐसी खबर निकल कर आई है कि पेपर एक के विषय साइंस का गलत कुंजी वेबसाइट पर अपलोड हो गया है, जिसे हटा दिया गया है। ऐसे में अब समिति की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार साइंस विषय की आंसर की वेबसाइट पर दोबारा अपलोड की जाएगी और आपत्ति प्राप्त करने के लिए सूचना अलग से विज्ञप्ति के माध्यम से प्रकाशित की जाएगी। वहीं समिति के द्वारा यह भी जानकारी दी गई है कि साइंस विषय के गलत आंसर की तैयार करने वाले विषय विशेषज्ञ के विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई करने के लिए उनसे स्पष्टीकरण की भी मांग की गई है। अमित शाह के बाद जेपी नड्डा इस दिन आ रहे बिहार। कुछ दिनों पहले ही केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बिहार आए थे, जिसके बाद राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई थी। वहीं अब बिहार बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी पार्टी के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बिहार आने वाले हैं। दरअसल बीजेपी की ओर से भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक सदस्य, पूर्व अध्यक्ष और गुजरात के पूर्व राज्यपाल कैलाशपति मिश्र की सौवीं वर्षगांठ मनाई जाने वाली है, जिसकी शुरुआत पांच अक्टूबर से होने वाली है और पूरे एक महीने तक चलेगी। ऐसे में इस कार्यक्रम का उद्घाटन जेपी नड्डा के द्वारा बापू सभागार में किया जाएगा। बता दें कि इस कार्यक्रम के दौरान बीजेपी के द्वारा पार्टी के पुराने सदस्यों को सम्मानित किया जाएगा और साथ ही कैलाशपति मिश्र के कार्यकाल को भी बिहार बीजेपी प्रदर्शनी से दिखाया जाएगा। वहीं तीन नवंबर को उनके जयंती के दिन उनके पैतृक गांव में एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन भी किया जाने वाला है।
वर्ल्ड कप के लिए संजू सैमसन के नहीं सेलेक्ट होने पर पूर्व क्रिकेटर ने की ये मांग। आगामी वर्ल्ड कप के लिए संजू सैमसन को नहीं चुने जाने को लेकर भारतीय टीम के पूर्व क्रिकेटर रॉबिन उथप्पा के द्वारा नाराजगी व्यक्त करते हुए एक मांग की गई है। उन्होंने कहा है कि संजू सैमसन को टीम में नहीं रखना मुझे गलत लगा। उन्हें वनडे में जो भी मौका मिला उसमें उन्होंने बेहतर करके दिखाया। हाँ, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल प्रारूप में उनका प्रदर्शन निरंतर नहीं रहा, लेकिन वनडे में उनका प्रदर्शन अच्छा रहा। स्पष्ट बात है यह है कि उन्हें एकादेश में जगह नहीं दी जाएगी तो स्क्वाड में क्यों रखना। मेरे ख्याल से चीजें सारी रखने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि संजू के मामले में ऐसा नहीं हुआ, उन्हें एशिया कप के लिए रिजर्व में रखा गया और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के लिए नहीं चुना गया। कम से कम उसे एशियन गेम्स में भेज दिया जाए। यह खिलाड़ी के लिए आम है कि बेहतर प्रदर्शन करने के बावजूद अगर समर्थन नहीं मिले तो वो निराश होता है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, उमेश ऋषिदेव, राजेश कुमार, पवन सिंह, कुश कुमार यादव, अनवर करीम खान, मोहम्मद फहीम, पी के पासवान, कपिल देव शाह, धनंजय कुमार, रंगीला भान प्रकाश, रोशनी खातून, नौसद अंसारी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार जेपी नड्डा के बिहार आने से बीजेपी को कितना लाभ मिलेगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।